हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए और इन्हीं विद्यार्थियों में से कोई टॉपर निकलना चाहिए। और हमारा मकसद सिर्फ अपडेट देना नहीं, साथ में कोशिश है कि उचित सारे बच्चों को उचित शिक्षा मिलनी चाहिए। और हमारे सीने में तो आग ही आग है, अब आपके सीने में भी आग जलनी चाहिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ मस्त है, स्वस्थ हैं और पढ़ाई बहुत जबरदस्त कर। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सीने में आग लगा लीजिए अच्छा नंबर लाने के लिए और हर एक वो चीज़ को प्राप्त करने के लिए जिसकी आप लोग इच्छा रखते हो। दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या है, आज हम लोग मैट्रिक बोर्ड परीक्षा जो, जो कल होने वाला है 25 मार्च को, उसका बहुत ही महत्वपूर्ण Subjective क्वेश्चंस करने वाले, जल्दी से करते हैं। चलिए, बहुत महत्वपूर्ण है सारा सवाल, कुछ सवाल करेंगे Subjective का, चलिए देखते हैं और फटाफट से सभी को शेयर कर दे सके, सभी बच्चे देख सके और इसका फायदा उठा सके। चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को, और चैनल पर पहली बार Subscribe जरूर कर देना इसी प्रकार वीडियो देखने के लिए और बोर्ड एग्जाम में फोड़ने के लिए। चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप लोग ये एक पहला सवाल है प्रायिकता का, ठीक है। देखो प्रायिकता का भी एक सवाल फिक्स रहेगा ही और ज्यादा हार्ड नहीं रहेगा, आसान ही रहेगा। देखो क्या है, हो सकता है ये ऐसा ही सवाल रहेगा और इस सवाल को समझ लेते हो ना तो प्रायिकता कोई भी सवाल बना लोगे। देखो कैसा है, बोला एक थैले में 5 लाल, 8 सफेद और 4 हरे मार्बल है। इसमें से एक मार्बल यादृच्छिक निकाला जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि वह मार्बल सफेद है का प्रायिकता निकालना एक बार, लाल है का प्रायिकता निकालना एक बार, और हरा नहीं है इसका प्रायिकता निकालना एक बार। ये इंग्लिश में क्वेश्चन लिखा हुआ है, आप लोग इंग्लिश वाले लोग देख लीजिए, ठीक है। तो देखिए क्या है, क्या बोल रहा है कि लाल गेंद कितना है, तो सबसे पहले जो दिया है ना उसको आप लिख लेना, क्या क्या दिया है। तो लाल गेंदों रेड बॉल्स कितना है 5, सफेद गेंदों की संख्या व्हाइट बॉल्स कितना है या मार्बल है, ठीक है। तो आप मार्बल लिखना कोई दिक्कत नहीं है, मैंने गेंदों लिख दिया है तो मार्बल लिख देना। लाल मार्बल की संख्या, सफेद मार्बल की संख्या और हरे मार्बल की संख्या, ठीक है, कितना है 5, 8 और 4, जो कि लिखा हुआ है साफ साफ। उसके बाद जब प्रायिकता निकाले क्या करोगे, कुल निकालोगे कि टोटल कितना आ रहा है, टोटल कुल मार्बल की संख्या कितना होगा, या गेंद नहीं मार्बल लिखना, ठीक है। तो कुल मार्बल की संख्या कितनी हो जाएगी, 5 प्लस 8 प्लस 4 यानी कि 17 हो जाएगा, ठीक है। अब हमको निकालना है प्रायिकता। सबसे पहला चीज क्या निकालता है प्रायिकता का, सफेद है, ठीक है, निकालना है सफेद है। तो प्रायिकता एक नंबर में पी मतलब प्रायिकता और ब्रैकेट में भर देना क्या, सफेद है। अब इसको और एक लाइन लिख सकते हो बराबर, देखिए यहाँ ऐसा लिख सकते हो कि सफेद मार्बल की संख्या, क्या लिख सकते हो, सफेद मार्बल की संख्या लिख सकते हो, और बटे क्या लिख सकते हो, बटे कुल मार्बल की संख्या लिख सकते हो, ठीक है। ऐसा आप लिख देना तो ज्यादा बेटर होगा। और उसके बाद बराबर देखिए क्या लिख देना, आठ बटे सत्रह, क्योंकि सफेद कितना है देख लो 8 है, कुल कितना है 17 हो गया। फिर नेक्स्ट क्या निकालना है देख लो लाल। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ मार्बल लिखा है, हो सकता है आपको कुछ और दे दे, ठीक है, हो सकता है आपको आ, कुछ फल दे दे, ठीक है, हो सकता है कुछ भी दे दे, मतलब कुछ भी हो सकता है। उसके बाद लाल का निकालना है, तो चलो लाल, लाल का प्रायिकता निकाल, तो प्रायिकता लाल है तो क्या लिखेंगे, बराबर लाल मार्बल की संख्या बटे कुल मार्बल की संख्या, और बराबर दे देना पांच बटे सत्रह, क्योंकि लाल कितना है देखो लाल 5 है, लाल लाल 5, और कुल कितना हो गया 17, तो बटे सत्रह। उसके बाद क्या करोगे, हरा नहीं है दोस्त, हरा नहीं है। अब हरा नहीं है तो क्या होगा, अब हरा नहीं है तो लाल होगा और सफेद होगा, जी हाँ ना, तीन ही प्रकार के मार्बल है, हरे लाल और सफेद। तो बोल रहा हरा नहीं है, तो हरा नहीं है तो क्या होगा, हो सकता है 5 और 8, मतलब लाल और सफेद हो सकता है। तो चलिए उसका प्रायिकता निकालते हैं।
प्रायिकता, पी मतलब प्रायिकता मतलब प्रोबेबिलिटी होता है, पी मतलब प्रोबेबिलिटी होता है इंग्लिश में, हरा नहीं है तो लिखना हरा बिना हरा, या फिर ऐसा लिखना कि लाल और सफेद गेंदों की संख्या बटे कुल गेंदों की संख्या, क्योंकि हरा नहीं है तो क्या होगा, लाल और सफेद गेंद होगा, ठीक है। या फिर लिखना हरा नहीं होने की संख्या बटे कुल गेंदों की संख्या, ऐसे भी लिख सकते हो। तो कितना है, पाँच प्लस आठ सफेद और आप लोगों का लाल हो गया और बटे कुल कितना है सत्रह, यानी तेरह बटे सत्रह इसका आंसर इतना आसानी से बन गया। दोस्तों ये देखिए, ये कुछ आप लोग का नाइन पॉइंट वन का है और ये पूछेगा दोस्तों तीन नंबर में पूछ सकता है, ठीक है। ये सवाल पूछेगा तो तीन नंबर में पूछ सकता है। देखो क्या है, माना बी डी एक, देखो क्या है सवाल, पहले देख लो, सवाल नीचे है देखो यहाँ पर बोला आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ बाग जमीन इस प्रकार मुड़ता है कि पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है और इसके साथ तीस डिग्री कोण बनता है। मान लो कोई एक पेड़ है इस प्रकार से, ठीक है, और आंधी आता है जोरदार पूरा, अभी तो आता है ना आंधी आ रहा है और ये पेड़ कहीं से टूट जाता है, मान लो यहाँ से क्रैक कर गया, टूट के जब टूटेगा तो नहीं जमीन में गिर गया ना, टूट के जमीन में ऐसे करके गिर गया, ठीक है। और क्या बोला, जो जमीन को छू रहा है जहाँ भाग, जो भाग जमीन को छू रहा है वो कितना डिग्री कोण बना रहा है, वो जमीन के साथ तीस डिग्री कोण बना रहा है, ऐसा करके ये तीस डिग्री कोण बना रहा है, तीस डिग्री, समझ गए, ये बोला तीस डिग्री बन रहा है। पेड़ के पाद बिंदु से की दूरी जहां से पेड़ का शिखर जमीन को छूता आठ मीटर, मतलब पेड़ के पाद बिंदु कहाँ से पेड़ खड़ा है, यहाँ पे खड़ा है, यहाँ से लेकर जहां जमीन को छू रहा है ये वाला बिंदु, यहाँ से इसका दूरी कितना है, ये दिया आठ मीटर। तो आपको पेड़ की ऊंचाई निकालनी, पेड़ की ऊंचाई क्या होगा, देखो पेड़ की ऊंचाई क्या होगा, ये वाला तो पेड़ टूटा खड़ा है और इतना टूटा हुआ भाग है ना, तो टोटल पेड़ होगा ये वाला, ये वाला भाग और प्लस ये वाला भाग, दोनों को जोड़ देगा निकल जाएगा। तो उसी का वाला किए हैं, चलो देख लो। हम मान लिए माना बी डी एक पेड़ है, माना ये जो बी और डी यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या है पेड़ है, जो बिंदु ए से टूट गया, ये देखो यहाँ से टूट गया ना, जो ए से टूटकर जमीन को बिंदु सी पर छूता है, जो ए से टूटकर बिंदु सी पर जमीन को छू रहा है, देखो अब पूरा पेड़ ये वाला था, था ना, अब जहां डॉट डॉट जितना दूर है वहां से पेड़ टूट गया, टूट के नीचे गिर गया और इसका शिखर जमीन को छू रहा है कहाँ, बिंदु सी पर, ठीक है। अतः पेड़ की कुल ऊंचाई क्या हो जाएगा, ये ए बी हो जाएगा और प्लस ए सी हो जाएगा, यही तो होगा ना, ये तो पेड़ खड़ा है और ये टूटा भाग है, तो यही तो पेड़ की पूरा ऊंचाई होगा, तो उसको निकालना है बस। तो पहले मान लेते हैं समकोण त्रिभुज किसमें, ए बी सी में। देखो हमको ये वाला पता है तीस डिग्री, ये आराम से ए बी निकल जाएगा। कौन थीटा लाएंगे, हमको ये वाला पता है आठ से आठ मीटर, हमको आठ मीटर पता है, ये निकालना है, ये थीटा है, तो अगर ये थीटा है तो ये क्या हो जाएगा बी, ये क्या हो जाएगा पी, तो पी और बी कौन थीटा में होता है, ऐसी तरह निकलता है। सुन लो, ये थीटा तीस डिग्री दिया है ना, इस थीटा के लिए ये वाला आठ जो दिया है क्या है बी है, और इसको निकालना ये क्या है पी है, तो पी और बी कौन थीटा में होता है टेन थीटा में, तो लगा देंगे टेन थीटा, टेन कितना डिग्री तीस डिग्री, क्या होता है पी बाई बी, पी मतलब ए बी बटा बी मतलब बी सी, ए बी बटा बी सी कर दो, यहाँ पर ए बी निकालना है, बी सी दे दिया आठ, देखो आठ दिया हुआ है, बस बैठा दो, जैसे ए बी आपका आ जाएगा आठ रूट थ्री, जो भी है साइन क्या दिया सेंटीमीटर है ना, तो आठ रूट थ्री सॉरी मीटर है, तो यहाँ लिख देना आठ रूट थ्री मीटर, समझ गए। अब फिर से समकोण त्रिभुज एबीसी में लेते हैं, क्योंकि हमको तो ये वाला तो निकल गया, ये वाला निकल गया, अब इसका अब किसको निकालना है, ये वाला निकल गया, अब निकालना है इसको ना, चलो ये वाला दिया हुआ है, अब देखो ध्यान से, ध्यान से देखो, ये थीटा है, ये वाला भुजा आपका दे दिया है, ये वाला भुजा निकलना है, तो इस भुजा और इस भुजा का रिलेशन कौन सा होता है, अगर ये थीटा है तो ये बी हो गया और ये एच हो गया, बी और एच किस थीटा में होता है, कॉस थीटा में, तो लगा देते cos theta, cos thirty degree क्या हो जाएगा, बी बाई एच, बी कितना है बी सी, एच कितना है ए सी, तो बी सी बाई ए सी भर दो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा cos thirty root three by two, और बी सी कितना हो जाएगा, बी सी आपका हो जाएगा आठ, तो आठ लिख दिए और बटा ए सी, यहाँ सब ए सी निकाल लो, क्या हो जाएगा आठ दूनी सोलह, सोलह बाई रूट थ्री। हमको पूरा पेड़ की ऊंचाई निकालना है ना, तो हम पहले ही बोले पेड़ की ऊंचाई क्या हो जाएगा A B plus A C, तो लिखे हैं पेड़ की ऊंचाई बराबर A B plus A C, A B कितना है आठ बटे रूट थ्री प्लस सोलह बटा root three, root three root three LCM लेना तो आठ प्लस सोलह हो जाएगा, जो कि हो जाएगा चौबीस बाई रूट थ्री, और चौबीस बाई रूट थ्री को ऐसे करना, चौबीस बाई रूट थ्री है ना, तो रूट थ्री से ऊपर नीचे गुना कर दो, रूट थ्री से ऊपर नीचे गुना कर दोगे तो हो जाएगा चौबीस रूट थ्री और बट्टा root three into root three three, तो तीन आठ चौबीस कट जाएगा, यानी आठ रूट थ्री आपका आंसर हो जाएगा, जो कि यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है। समझ गए, कोई दिक्कत? चलो अगला सवाल देखो, और ये दोस्तों 7.1 का है, 7.2 का है, सॉरी 7.2 7.3 का है, बहुत इंपॉर्टेंट। एक सवाल तो इससे छपेगा ही छपेगा विभाजन बिंदु से। देखो क्या है, यदि बिंदु इतना इतना और इतना इसी क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हो तो एक्स ज्ञात कीजिए। बोला चार बिंदु है, इतना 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 और इतना, एक इसी क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज इस प्रकार का शीर्ष बनता है। समझ रहा है, समझ रहा है? तो वाई का वैल्यू निकालना, वाई कहाँ है देखो, ये ये वाई, ये वाई का निकलना है, एक्स और वाई का निकालना है। तो देखो कैसे करते हैं दोस्तों, आप लोग समझ लो इसको। देखो क्या दिया है, ए बी सी डी चार शीर्ष दिया है, देख लो यहाँ पर, मान लेते हैं ए पहला है, बी दूसरा है, सी तीसरा है, डी चौथा है, ये समांतर चतुर्भुज हो गया आपका, ठीक। अब क्या करना है, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को मध्य बिंदु पर छेद करती है। सुन लो, समांतर चतुर्भुज के जो विकर्ण होते हैं ना भाई, वो एक दूसरे को कहां पर काटता है, मध्य बिंदु पर काटता है। मतलब ये बिंदु अगर हम निकाले, ये वाला बिंदु, तो क्या होगा, ये ए भी इसका भी मध्य बिंदु होगा और इसका भी मध्य बिंदु होगा। अब मध्य बिंदु एक ही है ना, तो कह सकते हैं कि दोनों का मध्य बिंदु एक ही जगह पे है, तो कह सकते हैं बी डी का मध्य बिंदु बराबर ए बी का मध्य, ए सी का मध्य बिंदु, बिल्कुल कह सकते हैं सर। वही चीज लिखे हैं आगे जाकर, देखो क्या लिखे हैं, ए सी का मध्य बिंदु बराबर बी डी का मध्य बिंदु। क्यों लिखे हैं, क्योंकि मध्य बिंदु दोनों का एक ही है, और ये रूल होता है कि समांतर चतुर्भुज के जो विकर्ण होता है ना, एक दूसरे पर मध्य, एक दूसरे को मध्य बिंदु पर ही काटता है। Got it. चलो आगे करते हैं क्या, अब मध्य बिंदु निकाल लो। देखो ए और सी का निकालो, तो ए और सी में क्या है, X one plus X two by two होता है ना मध्य बिंदु का formula, X one plus X two by two, तो एक्स वन हो जाएगा वन वाई और एक्स टू हो जाएगा एक्स, तो one plus x by two और two plus six by two हो गया बराबर। बी डी का मध्य बिंदु क्या होगा, बी डी का मध्य बिंदु क्या होगा, देखो बी कितना है चार और डी कितना है एक्स वन, एक्स वन कितना है बी में चार, अब बी डी मतलब ये वाला निकालो, तो चार प्लस तीन बटे दो हो जाएगा, और Y one plus Y two कितना हो जाएगा, वाई प्लस पाँच बटे दो। बस सॉल्व करो, आ जाए आंसर। इस देखो ये एक्स का निर्देशांक है, वाई का निर्देशांक है, ये एक्स का निर्देशांक है, ये वाई का निर्देशांक है, तो एक्स को एक्स से बराबर कर दो और वाई को वाई से बराबर कर दो, ठीक है। तो one plus x by two बराबर कर दिए चार और तीन सात बटे दो, और दो छः आठ बटे दो कर दिए किससे बराबर, वाई प्लस वाई बटे टू हो गया बराबर। बस कैलकुलेट करो, दो से दो कटिंग, इधर भी दो से दो कटिंग, हो जाएगा one plus x equal to seven, तो x equal to seven minus one यानी कि सिक्स आ गया। और यहाँ पर eight equal to y plus five, तो y equal to eight minus five हो जाएगा, क्योंकि पाँच इधर है माइनस हो जाएगा उधर जाके, तो वाई का मान तीन हो जाएगा। समझ गया ना, बहुत आसान है, इतना कर दिए तो तीन नंबर आपको मिल जाएगा बिल्कुल। देखो समझ गया ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बोल रहा है क्या नेक्स्ट क्वेश्चन कि उस त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष तीन को दिया हुआ है। और ये सवाल एक तो पक्का फिक्स है, छप चुका है भैया, अगर सिर्फ फॉर्मूला भी नहीं लिख दोगे ना इसका तो भी एक नंबर मिल जाएगा। तीन नंबर का सवाल आएगा ये वाला, सिर्फ फॉर्मूला भी लिख दोगे। क्या होता है फॉर्मूला, ये होता है फॉर्मूला, देख लो त्रिभुज का तीनों शीर्ष दिया है, मान लेते पहला शीर्ष ऐसे लिखना, माना पहला शीर्ष क्या है ए बी सी, मान ली तीनों शीर्ष को। अब ये होता है त्रिभुज का क्षेत्रफल दोस्तों, देख लो ये होता है त्रिभुज का क्षेत्रफल, जब तीनों शीर्ष दिया रहता है तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ये होता है। अगर आपको ज्यादा नहीं आता है, सिर्फ फॉर्मूला भी लिख देता ना तो भी आपको एक नंबर मिल जाएगा, तो भी एक नंबर मिल जाएगा। और फॉर्मूला याद करने का मैंने ट्रिक बताया था, क्या करना, देखो वन बटे two x one into y two minus y three plus x two into y three minus y one plus x three into y one minus y two. कैसे करेंगे सर इतना बड़ा फॉर्मूला याद, तो याद रखना जो भी एक्स वाला होता है ना वो सब बाहर में होता है, x one x two x three बाहर में, देखो एक्स वन है या एक्स टू है या एक्स थ्री, और अंदर में क्या होता है y one y two y three, समझ गए। तो एक्स वन है, उसके बाद क्या वन के बाद टू आता है, तो टू किसमें आएगा अंदर में वाई में, वाई में, तो y two minus y three, चलो हो गया। एक्स वन हो गया, एक्स टू लिखो, एक्स टू के बाद क्या आता है थ्री आएगा, टू के बाद थ्री आएगा ना, तो y three minus y one हो गया, क्योंकि थ्री के बाद फोर तो है नहीं, इसलिए three minus y three minus y one हो जाएगा। Plus x three, x three के बाद क्या आएगा एक्स थ्री, तो थ्री के बाद फोर आता है, लेकिन फोर तो है नहीं कहीं पर, तीन ही बिंदु है ना, थ्री के बाद फिर से वन में आ जाएगा, तो y one minus y two, बस ऐसे याद रखना, तीनों याद हो जाएगा। बस वैल्यू पुट कर दो। देखो यहाँ पर दोस्तों जब देगा ना तो आप एक बार ये भी वैल्यू लिख सकते हो कि हाँ सबका वैल्यू लिख देना ऐसे करके, ठीक है, ज़्यादा और बेटर होगा कि एक्स वन बराबर इतना है, वाई वन बराबर इतना है, एक्स टू बराबर इतना है, वाई टू बराबर इतना है, या फिर एक लाइन में डायरेक्ट लिख देना कि एक्स वन बराबर इतना, वाई वन बराबर इतना, एक्स और एक्स वन वाई वन, हाँ सही है, एक्स टू वाई टू बराबर इतना और एक्स थ्री वाई थ्री बराबर इतना, ये सब लिख देना तो बनाने में ज़्यादा दिक्कत होगा, दिक्कत नहीं होगा। ये हो गया एक्स वन वाई वन, ये हो गया एक्स टू वाई टू, ये हो गया एक्स थ्री वाई थ्री, समझ गए, ये पहला दूसरा तीसरा, इसलिए वन टू थ्री हो गया। अब वैल्यू बैठाओ, क्या देखो एक्स वन का वैल्यू कितना है एक है, तो एक बैठा दिए, plus y two minus y three, y two कितना है छः और माइनस वाई थ्री कितना माइनस पाँच, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, पाँच हो गया प्लस में, प्लस एक्स टू कितना है चार, तो चार लिख दिए, एक्स टू ये चार, तो y three minus y one, y three कितना है माइनस पाँच और minus y one, y one कितना है देखो ये x one y one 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 में माइनस पाँच वन है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, वन हो जाएगा। प्लस एक्स थ्री में ही देखो तो एक्स थ्री कितना है माइनस थ्री, तो माइनस थ्री लिख दिए, और y one minus y two, y one कहाँ देखो पहला वन है ना, तो वाई वन ये हो गया माइनस वन और माइनस वाई टू कितना दूसरा में छः, तो one minus minus one minus छः हो गया। बस सिंपल सा वैल्यू देख देख के आपको लिख देना है। और एक बार समझ लो क्या होता है, जो पहला ये पहला होता है, ये दूसरा, ये तीसरा, तो ये हो जाएगा एक्स वन और ये हो जाएगा वाई वन, ठीक है। उसी प्रकार से ये एक्स टू, ये वाई टू, उसी प्रकार से ये एक्स थ्री, ये वाई थ्री। बस देख देख के वैल्यू बैठा दो और कुछ नहीं कैलकुलेशन करना है, कैसे देख लो।
छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह हो गया, माइनस प्लस से माइनस पाँच और एक में गया तो चार, माइनस चार हो गया तो माइनस चार लिख दिए, गुना में इधर चार है ही, और इधर प्लस माइनस थ्री है तो माइनस थ्री और माइनस माइनस प्लस मतलब माइनस छः और माइनस एक माइनस सात हो गया। आगे कैलकुलेट करो इसको, ग्यारह का ग्यारह ही हो गया, चार चौके सोलह प्लस माइनस से माइनस हो गया और तीन सत्ते इक्कीस माइनस माइनस प्लस हो गया इक्कीस, ग्यारह सोलह। देखो ऐसा कैसे करोगे इसको, हाँ यहाँ पर हम्म, हाँ यहाँ पर देखो क्या करोगे, माइनस प्लस से माइनस, इक्कीस में सोलह हो जाए तो कितना बचेगा दोस्त, इक्कीस में अगर सोलह हो जाए तो पाँच बचेगा, पाँच ग्यारह में जुड़ जाएगा तो सोलह हो जाएगा फिर से, तो दो आठ सोलह आठ बार में कट जाएगा, आठ वर्ग मात्रक आपका परम सत्य उत्तर हो जाएगा। समझ गए। देखो दोस्तों एक सर्कस वाला है और ये देगा दोस्तों, देखो ये जो आपका सवाल था ना, ये आपका हो सकता है कि पाँच नंबर में ही पूछ दे, ये वाला जो हाइट एंड डिस्टेंस का था, क्योंकि बड़ा बना ये वाला, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और लेकिन ये जो पूछेगा ना, ये आपका हो सकता है तीन नंबर में पूछे, ये वाला सवाल देख लो, सर्कस में चढ़े हैं ना, देखो सर्कस का एक कामगार बीस मीटर लंबी डोरी पर चल रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है तथा एक खंबे के शिखर से बंधी हुई है। ये डोरी का भूमि के साथ बना कोण तीस डिग्री है तो खंबे की ऊंचाई आती है। बहुत आसान है। देखो सर्कस के एक कामगार दोस्तों ऐसे चल रहा है डोरी पर जो एक खंबे से बंधा हुआ है, ठीक है, इस प्रकार से देखो ये डोरी है जो खंबे से बंधा हुआ है ना, यहाँ पर खंबे से बंधा हुआ है, ठीक। तो आपको क्या निकालना है, इस खंबे की ऊंचाई निकालना है। इस डोरी में सर्कस वाला कलाकार चल रहा है, बीस मीटर डोरी है, कितना कोण बना है, तीस डिग्री कोण बना रहा है। चलो बनाते हैं इसको। माना कि एसी तनी हुई डोरी है, एसी क्या है, तनी हुई डोरी है, तथा ए बी क्या है, ए बी एक खंबा है, तो हमको खंबे की ऊंचाई निकालना है। समकोण त्रिभुज एबीसी में, एबीसी क्या है, समकोण त्रिभुज एसी में। जब भी दोस्तों हाइट एंड डिस्टेंस लगता है, ये ऊंचाई दूरी का काम होता है तो समकोण त्रिभुज में ही होता है। क्या लगाएंगे, देखो ये थीटा है, ये हमको मालूम है, हमको निकालना है क्या ये, तो इस थीटा के लिए क्या हो जाता है, सम्मुख वाला पी होता है और ये वाला क्या हो जाए एच, तो पी और एच कौन थीटा होता है, साइन थीटा, यानी साइन थर्टी लगा देंगे। बस इसी प्रकार से साइन कॉस टेन देखा जाता है कि क्या क्या है और क्या क्या रिलेशन बन रहा है। ये थीटा है ना, हमको ये निकालना है, मतलब ये पी है, ये दिया है एच है, तो पी और एच का रिलेशन कर दो, साइन थीटा हो जाएगा। Sine theta A B by P by H होता है, पी मतलब ए बी और एच मतलब ए सी, एच मतलब ए सी, तो बस वैल्यू बैठा दो, ए बी का ए बी और ए सी का बीस हो गया, तो ए बी और क्या हो जाएगा बीस बटे टू, तो दस मीटर इसका आंसर हो जाएगा। अतः खंबे की ऊंचाई कितना हो जाएगा दस मीटर, समझ गए। Now next question, tan two A बराबर cot A minus eighteen degree है, कितना है, टेन टू ए बराबर cot A minus eighteen degree है, टेन टू ए बराबर cot A minus eighteen degree. और ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इस प्रकार का एक सवाल छपेगा ही छपेगा, देखना। टेन टू ए बराबर cot A minus eighteen degree, जहाँ टू ए एक न्यून कोण है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। बहुत आसान चैप्टर है ये दोस्तों, आठवां आठ चैप्टर से है, I think eight point two या थ्री से ये सवाल, ठीक है, एट पॉइंट टू ही सही शायद। देखो कैसे करना है इसको। हाँ ये दिया हुआ है tan two A equal to cot A minus eighteen degree, सारा फॉर्मूला मैंने आप लोगों को लिखा दिया है। देखो इधर कॉट है ना, तो हम इधर भी कॉट ले आएंगे। सर इधर कैसे कॉट आएगा, तो टेन टू ए को लिख सकते हैं कॉट नाइनटी माइनस ए, क्यों, टेन थीटा का फॉर्मूला होता है कॉट नाइन्टी माइनस थीटा, यानी कॉट नाइन्टी माइनस टू ए कर देंगे तो टेन टू ए ही तो होगा ये वाला, तो उसी को हम चेंज करके लिखते हैं टेन टू ए को कॉट नाइन्टी माइनस टू ए। क्यों? क्योंकि इधर भी कॉट है, कॉट कॉट कैंसिल करने के लिए, समझ गए। टेन टू ए को हम लिख सकते हैं कॉट नाइन्टी माइनस टू ए, क्योंकि फाइनली फॉर्मूला में बैठ करके यही वाला tan ninety minus cot ninety minus theta tan theta ही हो जाएगा, तो उसको हम ये वाला लिख दिए, ठीक है। अब दोनों तरफ कॉट, तो कॉट कॉट कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या इधर नाइन्टी माइनस टू ए, उधर बचेगा ए माइनस अठारह, बस हो गया काम। तो एक तरफ संख्या करो, एक तरफ ए को कर दो, तो नाइन्टी अठारह इधर, इधर लिया प्लस अठारह हो जाएगा, माइनस टू उधर ले जाओ प्लस टू ए हो जाएगा, तो ए और टू ए थ्री ए हो जाएगा, थ्री ए बराबर एक सौ आठ डिग्री दोनों को जोड़ोगे तो, तो ए बराबर एक सौ आठ बटे तीन जो क्या आएगा छत्तीस डिग्री आपका आंसर हो जाएगा। बस इतना आसान करोगे तीन नंबर मिल जाएगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर से आप अभी बता रहे हैं आपको, ठीक है। चलो आगे अगला सवाल है दोस्तों, देख लो क्या है कि उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कीजिए तो बिंदु इतना इतना को जोड़ने वाले रेखाखंड को आंतरिक रूप में दो अनुपात तीन में विभाजित करता है। और ये सवाल भी काफी महत्वपूर्ण है, इस पर, इस प्रकार का भी एक सवाल छप सकता है इस प्रकार का, ठीक है। अभी मैंने फॉर्मूला बताया क्या विभाजन बिंदु का, सॉरी विभाजन बिंदु का अभी नहीं, कल फॉर्मूला बता दिया था, तो जरूर वो फॉर्मूला देख लेना, सिंपल सा फॉर्मूला में खाली बैठाना है। तो देखो उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात किए जो बिंदु इतना और इतना को जोड़ने वाले रेखाखंड को आंतरिक रूप में दो अनुपात तीन में विभाजित करते हैं। मान ले दो बिंदु है, यहाँ पर एक बिंदु है ए जिसको मान लेते हैं चार कॉमा माइनस तीन जो दिया हुआ मान लेते हैं, एक बिंदु यहाँ पर बी है जिसको मान लेते हैं माइनस एक कॉमा सात, ये है, ठीक है। दोनों को जोड़ने वाला रेखाखंड है जिसको कोई बिंदु आता है पी उसको विभाजित करता है, तो हमको पी का निर्देशांक निकालना है, इसका निर्देशांक होता है एक्स कॉमा वाई। तो अनुपात दिया इधर दो अनुपात है, इधर तीन अनुपात। देखो इसी को इसी यही वाला है आपका सारा सवाल बन जाएगा। हो सकता है ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट इस बार दे दिया है और ये ये दे दिया है, ये वाला पॉइंट निकालना है। कभी ऐसा भी हो सकता है कि P का बिंदु दे दे, B का बिंदु दे दे, दो अनुपात तीन भी दे दे, मतलब ये अनुपात भी दे दे, क्या होगा आपको एक बिंदु निकालना होगा, ऐसा भी हो सकता है। हो सकता है आपको ये भी दे दे, ये बिंदु भी दे दे, ये भी दे दे, तो आपको तब अनुपात निकालना होता है, ठीक है। चलो देखते हैं क्या है। तो माना उस बिंदु का निर्देशांक एक्स कॉमा वाई है जो ए इतना और बी इतना को जोड़ने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन में विभाजित करता है। उस बिंदु का निर्देशांक हम क्या मान लिए, एक्स वाई मान लिए, जो दोनों जो को जोड़ने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन में विभाजित करता है। तो देखो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स वन, ये हो जाएगा वाई वन, लिख दिया मैंने, ये हो गया एक्स टू, ये हो गया वाई टू, लिख दिया मैंने, समझ गए। ये हो गया एम वन, ये हो गया एम टू, जो भी निर्देशांक होता है ना उसको एम वन एम टू लिखते हैं, तो एम वन हो गया दो, एम टू हो गया तीन। अब क्या करेंगे देखो पी एक्स कॉमा वाई क्या होता है, एम वन एक्स टू, ये फॉर्मूला होता है हम लोग का, M one X two plus M two X one और by M one plus M two, M one Y two plus M two Y one by M one plus M two. ये दोस्तों विभाजन बिंदु का फॉर्मूला होता है, डायरेक्ट फॉर्मूला भी कई बार पूछा है। दो अब देख देख के वैल्यू बैठा दो, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। देख देख के वैल्यू कैसे बैठाओगे, एम वन कितना है देखो, एम वन है यहाँ पर देखो दो, तो दो लिख दिए, into X two, X two कितना है खोजो कहाँ पर एक्स टू है, यहाँ पर माइनस वन है, तो माइनस वन लिख दिए हम, समझ गए।
Plus M two X one, M two कितना है तीन, तो तीन लिख दिए, और एक्स वन कितना है चार, तो चार लिख दिए, but M one plus M two यानी दो प्लस तीन कर दिए। Same to same one M one Y two M two Y में बैठा दो यहाँ पर वैल्यू और कैलकुलेट कर लो तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर माइनस दो प्लस बारह हो जाएगा, तीन चार बारह और दो सौ चौदह और तीन तरीका नौ प्लस माइनस माइनस नौ बटे पाँच, got it, plus minus minus बारह में दो गया तो दस और यहाँ हो जाएगा दो में नौ गया तो पाँच, तो पाँच बटे पाँच और इधर दस बटे पाँच कटेगा दो कॉमा एक, इसका आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार के सवाल रहेगा एग्जाम में, ठीक है, इसी प्रकार का हो सकता है खाली नंबर चेंज कर दे। और एक दोस्तों त्रिभुज का संरेखी वाला सवाल है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट देख लो। के का मान ज्ञात कीजिए, तीनों बिंदु संरेखी। संरेखी मतलब क्या होता है भाई? संरेखी मतलब दोस्तों जो समान रेखा पर होता है, तो संरेखी अगर समान रेखा पर तो बोलो तीन त्रिभुज तीन बिंदु से बनता है ना, तो तीन बिंदु यहाँ पर दिया हुआ है, तो संरेखी मतलब एक ही लाइन पर हो गया, तो त्रिभुज बनेगा नहीं? नहीं भाई, कैसे बनेगा, तीनों बिंदु तो एक ही लाइन में है, संरेखी है, तो यहाँ त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो बस त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो करो, के का वैल्यू निकाल लो, इसको आप लोग देख लो खाली, मैं इसको ज़्यादा बताऊंगा नहीं क्योंकि त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना सिखाई दिया हूँ अभी। एक्स वन और X two Y X three मान लिया, Y one Y two Y three मान लिया, दिया हुआ है तीन बिंदु से, तीनों बिंदु संरेखी है चूंकि, इसलिए त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो हो जाएगा। सिंपल से उसका फॉर्मूला बैठा दो यहाँ पर, जो फॉर्मूला है बराबर जीरो कर दो और सबका मान देख देख के यहाँ पर बैठा दो, जो मान है आपका यहाँ पर देखो देख देख के हम बैठा दिए, सिर्फ बैठा ही नहीं बैठा, आप लोग बैठा के इसका आंसर हमको कमेंट में जरूर बोलना। हर एक विद्यार्थी जो, जो यहाँ तक देखे हैं जो सीरियस से पढ़ाई के प्रति वो कमेंट में जरूर आंसर करोगे, ठीक है। अगला दोस्तों एक सवाल है आप लोग का इसी चैप्टर से, देखो क्या है, बोल रहा है क्या कि बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहां ए बी क्या एक वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र क्या है दो कॉमा माइनस तीन और बी का निर्देशांक दिया है एक कॉमा चार। देखो बहुत बढ़िया सवाल है ये वाला, देखो यहाँ यहाँ इसको देख लो पहले क्या बोल रहा है, ए बी एक वृत्त का व्यास है जहां ओ क्या है केंद्र है और एक बिंदु बी दिया है एक कॉमा चार, तो आपको ए का बिंदु निर्देशांक निकालना है। तो सेम वही फॉर्मूला लगेगा जो विभाजन बिंदु है, ये वाला हो गया पी एक्स कॉमा वाई दिया दे दिया है, ये ए है ये बी है। अब बोलो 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 यहाँ पे अनुपात कितना होगा, किस अनुपात में बांट रहा है, कोई बोल सकता है? थोड़ा सा दिमाग लगाओ भाई, ये केंद्र है, इधर भी त्रिज्या इधर भी त्रिज्या, दोनों तरफ का दूरी बराबर, यानी कि इधर एक अनुपात एक में बटेगा। बस इतना सा काम हो गया तमाम। चलो देखते हैं आगे इसको बनाते हैं। माना ए का निर्देशांक क्या मान लिए, एक्स कॉमा वाई मान लिए, मान तो सकते ही नहीं, कुछ भी मान सकते हैं, हमको ए का निकालना है। बिंदु ओ ए बी का मध्य बिंदु है, बिंदु ओ क्या है, ए बी का मध्य बिंदु। अब देखो इसमें और भी आसान है, क्यों, क्योंकि बीच का हो जाएगा ना तो ये मध्य बिंदु वाला लग जाएगा, ठीक है। बिंदु क्या है, ओ जो है दोस्तों ए बी का मध्य बिंदु है, इसलिए हम यहाँ मध्य बिंदु वाला फॉर्मूला लगा सकते हैं। इसीलिए लिख, देखो क्या लिखे, ओ मध्य बिंदु हो गया तो दो कॉमा तीन माइनस तीन लिख दिए, बराबर क्या होगा, ए बी का मध्य बिंदु। ओ क्या है, ये वाला ओ हो गया और ये ए बी का मध्य बिंदु है तो बराबर कर दिए, ठीक है, समझे ना। ओ क्या है, ओ जो है ए बी का मध्य बिंदु है तो उसी को लिखें। ओ में कितना है दो कॉमा माइनस तीन, तो दो कॉमा माइनस तीन बराबर ए बी का मध्य बिंदु। चलो ए बी का मध्य बिंदु यानी X one plus X two by two, Y one plus Y two by two, तो X one plus X plus one by two और comma Y plus four by two, इतना कर दो और इसको सॉल्व करो। एक बार ये वाला एक्स है तो इसको इससे बराबर कर दो, ये वाला वाई है तो इसके इससे बराबर कर दो, ठीक है। तो इसको करोगे तो X plus one by two बराबर टू हो जाएगा, सॉल्व करके तीन आ जाएगा, इसको सॉल्व करोगे तो दस माइनस दस आ जाएगा। कितना ही आसान सवाल है ना। तो एक का निशान क्या हो जाएगा, तीन और माइनस दस। कितना आसान आसान है देख लो खाली।
और ये तो दोस्तों और आसान है आप लोगों का, दस नंबर की सिंपल सब सवाल पूछा है वो क्या कि भूमि के एक बिंदु से मीनार के बिंदु का तीस, पाद बिंदु तीस मीटर की दूरी पर है, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण तीस डिग्री है, मीनार की ऊंचाई क्या बोला, भूमि के पाद बिंदु से जो मीनार, मीनार ये वाला है, भूमि के पाद बिंदु यहाँ से जो तीस मीटर दूरी पर है, ये कितना दूरी पर है, मीनार के पाद बिंदु से तीस मीटर दूरी पर है। मीनार के शिखर का उन्नयन कोण दिया है कितना, तीस डिग्री दिया ये वाला, तो मीनार की ऊंचाई ये वाला निकालना है, ठीक। चलो निकाल लेते हैं मीनार की ऊंचाई, ये हो गया मीनार, ये हो गया तीस और ये निकालना है, तो ये दिया है, ये निकालना है ना, ये थीटा, ये तो बी हो गया, ये पी हो गया, टेन थीटा लगा तो बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, देखो बना दिया है, ठीक है। <clears throat> ये सवाल काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान से आंख खोल के कान खोल के जो भी करके देख लो और इसको दिमाग में घुसा लो, क्योंकि एग्जाम में छपने का प्रबल संभावना नहीं है इस सवाल का, ठीक है। क्या दिया है कि ए बी सी त्रिभुज ए बी सी का अंत कोण है, तो दिखाइए ए बी सी क्या होगा, sine B plus C by two equal to cos A by two होगा। और ये एट चैप्टर का सवाल एट पॉइंट टू की थ्री का है, देखो क्या होगा। अब बोल दिया कि ए बी सी त्रिभुज ए बी सी का अंत कोण है, इसलिए मैं लिख सकता हूं कि ए बी सी बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, चूंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का कितना होता है एक सौ अस्सी, इसलिए त्रिभुज ए बी सी का अंत कोण है तो A plus B plus C बराबर एक सौ अस्सी। क्यों? क्यों त्रिभुज के तीनों त्रिभुज के तीनों कोणों का योग होता है। अब देखो हमको प्रूफ के हिसाब से करना है, प्रूफ क्या करना है देख लो, प्रूफ में हमको लाना है, ये बात देख लो, हम्म प्रूफ में बी सी एक तरफ लाना है तो बी सी को एक तरफ कर रहे हैं, ठीक है, बी सी को एक साथ रख रहे हैं, ए को उधर भेज दे रहे हैं, तो बी प्लस सी हो गया और ए को उधर भेज दो, यानी एक सौ बी प्लस सी हो गया तो ए को उधर भेज दो, एक सौ अस्सी माइनस ए हो जाएगा। बी प्लस सी बटा टू है ना, तो दोनों तरफ दो से हम भाग देते हैं, दोनों तरफ दो से भाग देने पर तो B plus C by two हो गया, इसको भी भाग देंगे दो से, इसको भाग देंगे तो क्या दोनों से भाग होगा, एक सौ अस्सी से भी होगा, ए से भी होगा, एक सौ अस्सी से भाग देंगे तो नब्बे बार में कट जाएगा और ये हो जाएगा ए बाई टू, समझ गए। अब हमको देखो क्या लेना है, बी सी में क्या है, बी प्लस सी में साइन है, देखो यहाँ पर बी प्लस सी में क्या है, बी प्लस सी में साइन लगाना है, तो दोनों तरफ साइन लगाने पर बस इसी तरह से प्रूव करना है इसको, बस दोनों तरफ क्या लगाने पर साइन लगा दो दोनों तरफ, तो sine B plus C by two हो गया, एक तरफ का हो गया तो दोनों तरफ भी हो जाएगा, और जब भी साइन लगेगा तो दोनों तरफ लगेगा ना, तो साइन नब्बे माइनस ए बाई टू इसमें भी लग गया, तो साइन नाइन्टी माइनस क्या होता है कॉस थीटा, यानी cos sine ninety minus A by two यानी कॉस ए बाई टू हो गया आप लोग का, ये परम सत्य प्रूफ हो गया। इतना कर देना, तीन नंबर कोई काटने वाला नहीं रहेगा, समझ गए। तो ये था दोस्तों लोग कुछ इंपॉर्टेंट सवाल, सभी को शेयर जरूर कर देना और नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करना। नेक्स्ट आप लोग प्रमेय का वीडियो आएगा जो कि छह चैप्टर का रहेगा और उससे एक सवाल जरूर रहेगा, ठीक है, अच्छे से समझ लेना। चलिए so love you all, thank you all of you, इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।